हेलो दोस्तों, मैं Rupashree और हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे झारखंड का सामान्य परिचय। झारखंड शब्द झार और खंड दो शब्द मिलकर बना है। झाड़ का अर्थ है झाड़ी और खंड का अर्थ है भूभाग, अर्थात झारखंड का अर्थ है झाड़ियों वाला भूभाग। इसका गठन 15 नवंबर 2000 को हुआ। झारखंड की राजधानी है रांची और उपराजधानी है दुमका। हमारा राज्य झारखंड का क्षेत्रफल उनासी हज़ार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, जो कि देश के कुल क्षेत्रफल का दो दशमलव चार दो प्रतिशत है। यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्र सतहत्तर हज़ार नौ सौ बाईस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है और शहरी क्षेत्रफल है एक हज़ार सात सौ बानवे वर्ग किलोमीटर। अर्थात झारखंड में ग्रामीण इलाका ज़्यादा है शहरी इलाका से। झारखंड का उच्च न्यायालय, जिसको अंग्रेजी में हाई कोर्ट कहा जाता है, इसकी राजधानी रांची में है, जो कि देश के 21वें नंबर का उच्च न्यायालय है। और यहाँ विधानमंडल एक सदनीय है तथा विधानसभा सीटों की संख्या बिरासी है। लोकसभा सीटों की संख्या चौदह है। चौदह लोकसभा सीट में से एक सीट एससी का है, पाँच सीट एसटी का है और आठ सीट अनारक्षित के लिए है। और यहाँ राज्यसभा सीटों की संख्या छः है। संपूर्ण झारखंड पांच प्रमंडल में विभाजित है। उत्तरी छोटा नागपुर, जिसका हेड ऑफिस हजारीबाग में है, दक्षिणी छोटा नागपुर, जिसका हेड ऑफिस रांची में है, संथाल परगना, जिसका हेड ऑफिस दुमका में है, कोल्हान प्रमंडल, जिसका हेड ऑफिस चाईबासा में है, लास्ट है पलामू प्रमंडल, जिसका हेड ऑफिस है मेदिनीनगर में। इन पांचों प्रमंडल में जो सबसे बड़ा प्रमंडल है वो है उत्तरी छोटा नागपुर और सबसे छोटा प्रमंडल है पलामू प्रमंडल। यहाँ पर कुल चौबीस जिला है। चौबीस जिला का नाम है गढ़वा, पलामू, चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, देवघर, गोड्डा, साहिबगंज, पाकुड़, दुमका, जामताड़ा, धनबाद, बोकारो, रामगढ़, रांची, लातेहार, लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, खूंटी, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां और पूर्वी सिंहभूम। सबसे बड़ा जिला है पश्चिमी सिंहभूम और सबसे छोटा जिला है रामगढ़। यहाँ की राजकीय पुष्प पलाश है, राजकीय पशु हाथी है, राजकीय पक्षी कोयल है और राजकीय वृक्ष साल है। झारखंड के लगभग हर क्षेत्र में साल का वृक्ष पाया जाता है। ये है झारखंड का नया लोगो जो 2020 में बना है। पहले का जो लोगो था उसमें अंग्रेजी अक्षर का चार जे था, जे अर्थात झारखंड का जे। लेकिन 2020 में नया सरकार द्वारा नया लोगो लाया गया, वो ये है। इस लोगो में बीच में अशोक स्तंभ है, उसके नीचे लिखा हुआ है सत्यमेव जयते। चारों ओर आम जनता है, क्योंकि झारखंड आदिवासी बहुल इलाका है तो यहाँ पे आदिवासी एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए हैं। उसके चारों ओर पलाश फूल है, उसके चारों ओर सफ़ेद हाथी घिरा हुआ है। हमारा झारखंड भारत के उत्तरी पूर्वी भाग में स्थित है और इसका अक्षांशीय विस्तार 21 डिग्री अंठावन मिनट 10 सेकंड से 25 डिग्री 18 सेकंड उत्तरी अक्षांश में है तथा इसका देशांतरीय विस्तार तिरासी डिग्री उन्नीस सेकंड पचास मिनट से सतासी डिग्री सत्तावन मिनट पूर्वी देशांतर पर स्थित है। यहाँ की मुख्य फसल जो है वो धान है तथा यहाँ की जलवायु मानसूनी है, इसीलिए धान का फसल जो होता है वो मानसून पे ही डिपेंड रहता है तथा यहाँ की औसत वर्षा जो है वो 140 सेंटीमीटर है। और यहाँ पे कुल कृषि योग्य भूमि अर्थात खेती करने लायक जो ज़मीन है वो अड़तीस लाख हेक्टेयर है। यहाँ का सबसे बड़ा शहर जो है वो जमशेदपुर है। जमशेदपुर के अलावा झारखंड में जो अन्य बड़े शहर है उसमें से बोकारो और धनबाद है। 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड की जनसंख्या तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस है और यहाँ का जनसंख्या घनत्व चार सौ चौदह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। यहाँ का डाक सूचक संख्या इक्यासी से तिरासी है और वाहन अक्षर मतलब वाहन के जो नंबर प्लेट है उसके आगे जे एच लिखा होता है और यहाँ की जो राज्य भाषा है वो है हिंदी।
इसी के साथ झारखंड राज्य की सीमाएँ पूर्व में पश्चिम बंगाल, पश्चिम में उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़, उत्तर में बिहार और दक्षिण में उड़ीसा को छूती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल के साथ जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रख ले, ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों तक पहुंचती रहे। Thank you.